नमस्कार दोस्तों, डेट आज की देखो 14 जून 2024 है और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। आज की हम डिस्कशन स्टार्ट करें उससे पहले कोट देख लीजिए। कल्चरल रिलेटिविज्म से संबंधित कोट है। Cultural relativism affirms that one culture has no absolute criteria for judging the activities of another culture as low or noble. Quote देखो, जहां एक तरफ एथिक्स के लिए इंपॉर्टेंट है, दूसरी तरफ ऑप्शनल सोशोलॉजी या फिर एंथ्रोपोलॉजी के लिए भी इंपॉर्टेंट है। देखो, कल्चरल रिलेटिविज्म का मतलब है कि किसी एक कल्चर को दूसरे कल्चर से कंपेयर नहीं किया जा सकता। हर कल्चर यूनिक होता है अपने आप में। हम एक कल्चर की एक्टिविटीज को लो या फिर नोबल नहीं कह सकते। आपको एक एग्जांपल देता हूं। देखो, इंडिया में ना अरेंज मैरिजेस का कल्चर है, जहां वेस्ट में लोग देखो इसे बैकवर्ड मानते हैं, लेकिन इंडिया में ये एक एक्सेप्टेड प्रैक्टिस है। इसलिए जब हम दूसरे कल्चर्स को जज करते हैं ना, हम अपने बायसेस को प्रोजेक्ट करते हैं, हम अपने कल्चर के लेंस से दूसरे कल्चर को देखते हैं। लेकिन कल्चरल रिलेटिविज्म हमें यह सिखाता है हर कल्चर को ना आप उसके कंटेक्स्ट में समझें, ना कि अपने कंटेक्स्ट से। हर कल्चर की देखो अपने बिलीफ्स, अपनी प्रैक्टिसेस, अपनी वैल्यूज होती हैं। हम ये नहीं कह सकते कि वेस्टर्न कल्चर एडवांस्ड है और बाकी कल्चर जो हैं वो तो देखो प्रिमिटिव हैं, बैकवर्ड हैं। अगर देखो कोई पर्सन ये कहता है ना, तो यूं समझ लो वो अपनी सोच में ना बाइस्ड है, समझे। तो ये पूरा कोट हमने डिस्कस किया। आज देखो तीन इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। कौन कौन से इश्यूज डिस्कस करेंगे? हिंदू में तो देखो एक ही इशू इंपॉर्टेंट है, यूनियन मिनिस्टर एंड पोर्टफोलियो से संबंधित। दो अलग अलग न्यूज़पेपर के हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे। इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है Terrorism से संबंधित और एक आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स का भी है Emigration Act से संबंधित। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले एक चीज आपको बताऊं, 16 जून को प्रीलिम है और प्रीलिम के बाद हम जो आप आपके सजेशन है ना, जैसे एथिक्स के एग्जाम्पल या फिर कोई क्वेश्चन आंसर, वो हम फिर से डिस्कस करना स्टार्ट कर सकते हैं। कुछ नई चीज़ें हम इस बार के प्रीलिम के बाद ऐड कर सकते हैं प्री के पैटर्न के हिसाब से। तो दो दिन बचे हैं प्री में। आज की डिस्कशन में फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल Terrorism से संबंधित है। आप देखो सिलेबस में GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, जब पीएम मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले रहे थे ना, तो उस दौरान एक दुखद हादसा हुआ जम्मू एंड कश्मीर में। आतंकवादियों ने एक बार फिर से पिलग्रिम्स यानी कि तीर्थयात्रियों को निशाना बनाया। एक बस तीर्थयात्रियों से भरी हुई कटरा रियासी रोड पर वैष्णो देवी की तरफ जा रही थी, लेकिन अचानक से एकदम से आतंकवादियों ने सामने से आके बस पे गोलियां चलानी स्टार्ट कर दी। ड्राइवर को गोली लगी और वो बस जो थी वो खाई में गिर गई। 10 से ज्यादा लोगों की जान चली गई, जिसमें बच्चे भी शामिल हैं।
राइटर कहते हैं देखो जो मौका चुना गया ना, पीएम तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले रहे थे, इससे लगता है कि ये जो आतंकवादी थे ना एक सिग्नल सेंड करना चाहते थे। देखो पिछले कुछ समय में ना ऐसा नैरेटिव बना है, इवन हमने भी आर्टिकल डिस्कस किया था कि जहां एक तरफ पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर में वायलेंस देखने को मिला, जबकि दूसरी तरफ इंडिया के कश्मीर में शांति देखने को मिल रही है पिछले कुछ सालों में, और यहां पे वोटर टर्नआउट भी इंक्रीज हुआ। तो ऐसा लगता है कि जो पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिस्ट है ना, वो इस नैरेटिव को जमना नहीं देना चाहते। वो चाहते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर की ऐसी इमेज वर्ल्ड में ना जाए कि अब सब कुछ नॉर्मल हो गया है और आर्टिकल 370 के तहत जो स्पेशल स्टेटस मिला था वो खत्म होने के बाद अब रिलेटिव पीस है यहां पर। ये नैरेटिव नहीं चाहते आतंकवादी, इसी वजह से उन्होंने ये नापाक हरकत की। और देखो चिंता की बात एक ये है, जो ये पीर पंजाल रेंज है ना, आप मैप में देख रहे हो, मैं आपको अच्छे से दिखा देता हूं। ये पीर पंजाल रेंज है ना, इसके ऊपर है कश्मीर और नीचे है जम्मू, यानी कश्मीर और जम्मू रीजन को सेपरेट करता है ये पीर पंजाल रेंज। पीर पंजाल रेंज के साउथ में ये डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं, जैसे राजौरी डिस्ट्रिक्ट, जम्मू डिस्ट्रिक्ट, पूंछ डिस्ट्रिक्ट या फिर रियासी डिस्ट्रिक्ट। ये जो रीजन है ना, पूंछ, राजौरी, रियासी, यहां पे देखो रिलेटिव पीस है। नाइन्टीज़ में यहां पे जरूर इंसर्जेंसी काफी ज्यादा हावी थी, बट पिछले 10-15 सालों में आप देखोगे तो यहां पे रिलेटिव पीस है। हालांकि पिछले 1-2 साल से यहां पे आतंकवाद ने फिर से सर उठाना स्टार्ट कर दिया है। यहां पे ना अब आतंकवादियों ने ना इसी चीज का फायदा उठाया, क्योंकि पीर पंजाल के ऊपर कश्मीर रीजन में ना जो एंटी Terrorism का ग्रिड है ना काफी ज्यादा स्ट्रोंग है। वहां पे चौबीसों घंटे स्ट्रोंग निगरानी रहती है, स्ट्रोंग विजिल है, पता है कभी भी हमला हो सकता है। लेकिन ना पीर पंजाल के नीचे यहां पे एंटी Terrorism का ग्रिड इतना मजबूत नहीं है, क्योंकि यहां पे अगर पिछले 1-2 सालों को छोड़ दें तो पिछले 15 साल कम से कम अच्छी पीस रही है। यहां पे जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस है ना, उनको लोकल सपोर्ट भी हासिल होता है। मतलब एक घटना सामने आई कि लोकल लोगों ने ना इसी रीजन में आतंकवादियों को घूमते हुए पकड़ा और उन्हें आर्म्ड फोर्सेस के हवाले कर दिया। तो यहां पे इंसर्जेंसी ज्यादा समय तक नहीं पनप पाएगी, ये तो पता है। लेकिन देखो ये जो इंसिडेंट्स है ना, जैसे अब हुआ 10 लोगों की जान चली गई, इन इंसिडेंट्स के माध्यम से ना जो आतंकवादी हैं वो डर फैलाना चाहते हैं, वो एक डर का माहौल बनाना चाहते हैं ताकि टूरिज्म ज्यादा ना बढ़ पाए।
देखो पिछले चार पांच सालों से आपने देखा होगा जम्मू एंड कश्मीर में ना टूरिज्म काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। टूरिज्म बढ़ता है, लोकल लोगों को रोजगार मिलता है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ज़्यादा होती हैं। तो ऐसी सिचुएशन में देखो यूथ जो है वो भटकता नहीं है, वो आतंकवाद की तरफ नहीं जाता, वो पत्थरबाजी की तरफ नहीं जाता। लेकिन आतंकवादी यही तो नहीं चाहते। आतंकवादी ये चाहते हैं कि कश्मीर में टूरिज्म नहीं आना चाहिए, कश्मीर में लोगों को रोजगार नहीं मिलना चाहिए, मिलेगा तो फिर हमारा साथ कोई नहीं देगा। इसी वजह से बार बार डर का माहौल बना के अशांति फैलाना चाहते हैं आतंकवादी। और देखो एक चीज, अभी ना पाकिस्तान के ऊपर काफी प्रेशर है एफ ए टी एफ का, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का। लेकिन अब ना पाकिस्तान अपने हथकंडे चेंज कर रहा है। पहले तो जो मेन आतंकी संगठन है लश्कर तोयबा, ये टेरर एक्टिविटीज को अंजाम देता था, बट अब इसका प्रोक्सी रेसिस्टेंस फ्रंट, वही लोग हैं, सिर्फ एक नई ऑर्गेनाइजेशन बना ली। ये तो वही बात हो गई कि पॉलिटिकल पार्टी अगर कैंसिल कर दी इलेक्शन कमीशन ने तो उन्हीं लोगों ने एक नई पॉलिटिकल पार्टी बना ली, ठीक उसी प्रकार का है। बट देखो अब ना भारत सरकार को रेड लाइंस ड्रा करनी होगी। देखो जैसे जब पहले भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक किया था पाकिस्तान के अगेंस्ट, और फिर उसके बाद में पुलवामा के अगेंस्ट इंडिया ने बालाकोट एयर स्ट्राइक्स की, तो उससे ना एक डेटरेंस पैदा हुआ पाकिस्तान में कि देखो अगर हमने टेरर एक्टिविटीज़ को अंजाम दिया, स्पॉन्सर करवाया, तो इंडिया उसका जवाब देगा और इंडिया भारत मतलब भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध स्टार्ट हो सकता है। तो इस चीज़ का डर पैदा हुआ पाकिस्तान में, लेकिन लगता है कि अब वो डर थोड़ा सा कम हो गया है। तो इंडिया को फिर से एक रेड लाइन ड्रा करनी पड़ेगी कि भाई इस प्रकार के हमले हुए तो हम चुप बैठने वाले नहीं हैं। अब वो रेड लाइन देखो कुछ भी हो सकता है, बार बार इंडिया पाकिस्तान में जाके हमला करे कोई ज़रूरी नहीं, यही एक रेड लाइन है। जैसे देखो 2001 के बाद से ना इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पे रिलेटिव पीस है, वहां पे अब सीज फायर को ढंग से फॉलो किया जा रहा है, गोलीबारी नहीं होती बॉर्डर पे। तो इंडिया इस एग्रीमेंट से बाहर आ सकता है ये कह के कि भाई एक तरफ आप यहां पे आतंकवाद फैला रहे हो, दूसरी तरफ बॉर्डर पे हम ये सीज फायर को नहीं होल्ड कर सकते, तो इससे पाकिस्तान पे प्रेशर आएगा। और दूसरी तरफ देखो जम्मू एंड कश्मीर में ना अभी जनरल इलेक्शन हुए और अच्छा वोटर टर्नआउट रहा, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर में असेंबली इलेक्शन भी जल्द से जल्द होने चाहिए। सब सुप्रीम कोर्ट में ना सरकार ने 30 सितंबर की डेडलाइन दी हुई है, तो इस आतंकी घटना के बाद में ऐसा नहीं कि सरकार उस डेडलाइन से पीछे हट जाए, सरकार को वो डेडलाइन फॉलो करनी ही चाहिए ताकि लोगों का जो डेमोक्रेसी में विश्वास आया है वो कायम रहे। ये मौका सरकार को गंवाना नहीं चाहिए। और दूसरा, सरकार को और ज़्यादा रिसोर्सेज डिवोट करने चाहिए ताकि पीर पंजाल के नीचे भी ये पूंछ राजौरी रियासी रीजन है ना, यहाँ पे भी एंटी Terrorism ग्रिड को मजबूत किया जा सके। अभी देखो अमर यात्रा, अमरनाथ यात्रा स्टार्ट होगी। अमरनाथ यात्रा में सरकार को रिसोर्सेज में कोई कोताही नहीं बरतनी चाहिए, क्योंकि इस प्रकार की घटना अगर अमरनाथ यात्रा के दौरान सामने आई तो फिर एकदम से टूरिज्म कम हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर में और उसका फिर नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा और जो हमने पिछले कुछ सालों में अचीव किया है वो हमारे हाथ से निकल जाएगा। वैसे देखो आर्टिकल में एक और पॉइंट भी आता है, वो भी आपको बता देता हूं। राइटर एक पॉइंट ये बोलते हैं कि देखो ऐसे बड़े जो मौके होते हैं ना, जैसे एक बार ना बिल क्लिंटन भारत की यात्रा पर आए थे और ज्वाइंट पार्लियामेंट्री सेशन को उन्होंने संबोधित किया था, तो उस समय आतंकवादियों ने ना जम्मू एंड कश्मीर में 36 निर्दोष सिखों की हत्या कर दी थी। तो ऐसे बड़े मौकों पे हमेशा सरकार को एक्स्ट्रा कॉशियस रहना चाहिए, एक्स्ट्रा सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि बड़े मौकों पे आतंकवादी हमला करके एक मैसेज देने की कोशिश करते हैं, इसलिए सरकार को एक्स्ट्रा केयर बरतने की आवश्यकता होनी चाहिए ऐसे मौकों पे। तो ये पूरा आर्टिकल हमने Terrorism से संबंधित डिस्कस किया। अब चलते हैं आगे। इसके बाद next article new union ministers and portfolios से संबंधित है। आप देखो सिलेबस में जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। अभी देखो 18वीं लोकसभा चुनी गई, फिर से तीसरी बार एनडीए की सरकार बनी और मिनिस्टर्स ने शपथ ली। लेकिन देखो कुछ टॉप के जो मिनिस्टर्स हैं ना वो सेम हैं। जैसे पिछली बार भी डिफेंस मिनिस्ट्री राजनाथ सिंह के पास में थी, इस बार भी। होम मिनिस्ट्री पिछली बार भी अमित शाह के पास, इस बार भी। पिछली बार road and transport ministry Nitin Gadkari के पास, इस बार भी। मतलब टॉप की जो मिनिस्ट्रीज हैं वो सेम हैं, कुछ भी चेंज नहीं आया है। लेकिन कुछ जगहों पे देखो चेंज जरूर आना चाहिए था। जैसे मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इनके पास ना बहुत सारे डिपार्टमेंट्स और मिनिस्ट्रीज हैं। जैसे देखो department of space and atomic energy, ministry of earth and science, science and technology, इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ नहीं department of personnel public grievances and pensions. इतनी सारी मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स इनके पास में हैं। लेकिन देखो हर एक मिनिस्ट्री, हर एक डिपार्टमेंट अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आप डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस का एग्जांपल लीजिए। अब यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस में आपको पता है स्पेस सेक्टर में प्राइवेट प्लेयर्स की एंट्री हो रही है और अभी हाल ही में अग्निकुल एक रॉकेट भी लॉन्च किया गया था प्राइवेट प्लेयर के द्वारा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्राइवेट प्लेयर्स स्पेस में एंट्री कर रहे हैं, ये स्पेस सेक्टर के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसरो मदद भी कर रहा है प्राइवेट प्लेयर्स की। आने वाले दिनों में इस सेक्टर पे ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। आप दूसरी मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स देखिए, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है, अब सरकार का फोकस है ओशन सी बेड पे मिनरल रिसोर्सेज को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर करना। इसके अलावा दूसरे देशों के साथ मिलके क्लाइमेट एडेप्टेशन और क्लाइमेट मिटिगेशन पे काम करना, मतलब जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है ना उसके नेगेटिव इंपैक्ट को कम से कम किया जाए और नया जो क्लाइमेट है उसके हिसाब से चीज़ों को अडेप्ट किया जाए, इसके लिए दूसरे देशों के साथ में कोऑपरेशन करना, इस पर भी सरकार का फोकस है। Ministry of science and technology का फोकस है तीन नए रिसर्च रिसर्च डिपार्टमेंट्स पर एक ही समय में, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्वांटम कंप्यूटर्स को बिल्ड करना, इसके अलावा एग्रीकल्चर से लेके medicine, even energy storage solution, इन सब चीज़ों पे काम करना। ये सब फोकस किसका है? Ministry of science and technology का। अब सबसे लास्ट में ये जो डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी है, ये भी आजकल काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रहा है न्यूक्लियर पावर के एडवांसमेंट के लिए। फोकस ये रखा गया है कि हमारा जो न्यूक्लियर रिएक्टर प्रोग्राम है उसका फेज टू स्टार्ट किया जाए और हर साल कम से कम एक नई न्यूक्लियर फैसिलिटी को स्टार्ट किया जाए। तो राइटर कहते हैं देखो इतने सारे डिपार्टमेंट्स, इतनी सारी मिनिस्ट्रीज जिनमें आपस में बहुत ज़्यादा डाइवर्जेंस है, मतलब एक तरफ डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, दूसरी तरफ डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस, तीसरी तरफ मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस, लेकिन सारे के सारे इतने इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट्स और मिनिस्ट्रीज सिर्फ एक ही जूनियर मिनिस्टर के पास में, ये गलत है। हर एक डिपार्टमेंट या फिर मिनिस्ट्री के लिए एक सीनियर कैबिनेट मिनिस्टर होना चाहिए था जिस हिसाब से इनकी इंपॉर्टेंस है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। एक जूनियर मिनिस्टर मिनिस्टर को ये सारे डिपार्टमेंट्स और मिनिस्ट्रीज दे दिए गए। राइटर इसके बाद कुछ एग्जाम्पल्स भी देते हैं कि देखो कुछ ना प्रॉब्लम्स भी आ रही हैं इन डिपार्टमेंट्स और मिनिस्ट्रीज में, जैसे यंग रिसर्चर्स को टाइम पे फेलोशिप का पैसा नहीं मिलता। फिर नेक्स्ट प्रॉब्लम ये आ रही है कोलैबोरेशन नहीं होता आपस में इन डिपार्टमेंट्स के बीच में, मतलब हैं तो सारे साइंस से रिलेटेड ना, आपस में कोलैबोरेशन की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा हैं लेकिन कोलैबोरेशन नहीं होता। नेक्स्ट, रेगुलेशन में अभी भी प्रॉब्लम है, ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स हैं कोई चीज़ अप्रूवल लेने में, कोई चीज़ स्टार्ट करने में। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का ठीक से इन्फोर्समेंट नहीं होता। जैसे एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, उन्होंने ना टीबी की टीबी के इलाज के लिए एक नई ड्रग डेवलप की, बट देखो पेटेंट तो मिल गया उस कंपनी को, पेटेंट एक्सपायर हो पाता उससे पहले ही मार्केट में अलग अलग जेनरिक मेडिसिन बनाने वाली कंपनी जेनरिक मेडिसिन लेकर आ गई, तो पेटेंट का ढंग से इन्फोर्समेंट नहीं हुआ, समझ गए। इसके बाद नेक्स्ट है ट्रांसनेशनल रिसर्च, मतलब दूसरे देशों के साथ में मिलके जो रिसर्च की जानी चाहिए वो बहुत कम है और कुछ ही सेक्टर्स में लिमिटेड है। तो जब देखो ये सारी प्रॉब्लम्स इन मिनिस्ट्रीज और इन सेक्टर्स में है तो सरकार को ना अच्छे से पोर्टफोलियोज देने चाहिए थे, अलग अलग मिनिस्टर को देने चाहिए थे, एक ही जूनियर मिनिस्टर को ये सारे पोर्टफोलियोज देना सही नहीं है, ये राइटर की राय है।
तो चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल एक नए Emigration Law से संबंधित है। अपना सिलेबस में जीएस पेपर सेकंड के इंडियन डायस्पोरा टॉपिक से ये आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, कुवैत में ना बुधवार को एक हादसा हो गया। वहां पे एक जगह है मंगाफ, वहां पे माइग्रेंट वर्कर्स एक बिल्डिंग में रह रहे थे। ये जो वर्कर्स थे एक कुवैती कंस्ट्रक्शन कंपनी के थे और उस कुवैती कंस्ट्रक्शन कंपनी को रन किया जा रहा था एक केरलाइट के द्वारा, यानी केरल के निवासी के द्वारा। बट देखो अनफॉर्चुनेटली छह स्टोरी की ये बिल्डिंग, इसमें आग लग गई। 49 माइग्रेंट वर्कर्स की डेथ हो गई, जिसमें से 40 तो देखो भारतीय थे। तुरंत के तुरंत सरकार ने जो जूनियर मिनिस्टर हैं एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री में, उनको भेजा कीर्तिवर्धन सिंह कुवैत में, ताकि हालात का जायजा लिया जा सके। एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री ने डेस्क, डेडिकेटेड डेस्क और हॉटलाइन भी स्टैब्लिश की, ताकि जो हमारे माइग्रेंट वर्कर्स मारे गए हैं इस हादसे में, उनके परिजन फ़ोन करके उचित जानकारी ले सकें। सरकार ने 2 लाख रुपए की कंपनसेशन का ऐलान किया है। बट देखो रियल इशू की हम बात करते हैं। देखो जब भी इस प्रकार की कोई न्यूज़ आती है ना, तो एमईए पब्लिक प्रेशर के चलते पब्लिक में इश्यू हाईलाइट हुआ है तो कुछ स्टेप लेता है। जैसे अभी जूनियर एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री को रवाना, मिनिस्टर को रवाना कर दिया गया, डेडिकेटेड डेस्क, हॉटलाइन ये सब इस्टेब्लिश कर दिया गया। पर देखो जैसे ही न्यूज़ हाईलाइट होना बंद हो जाती है, फिर सब कुछ वैसे का वैसा। फिर उसके बाद माइग्रेंट वर्कर्स पर ध्यान देने वाला कोई नहीं। देखो इंडिया ना सबसे ज़्यादा माइग्रेंट वर्कर्स पूरी दुनिया में भेजने वाला देश है। 13 मिलियन माइग्रेंट वर्कर्स इंडिया ने पूरी दुनिया में भेजे हैं और सबसे ज़्यादा रेमिटेंस, यानी ये जो माइग्रेंट वर्कर्स दूसरे देशों में जाके पैसा कमाते हैं ना, वापस इंडिया में भेजते हैं, इसे रेमिटेंस बोलते हैं। सबसे ज़्यादा रेमिटेंस हासिल करने वाला देश इंडिया है। लेकिन बावजूद देखो माइग्रेंट वर्कर्स की केयर करने के लिए ना कानून जो है वो काफ़ी पुराना है। इंडियन Emigration Act ये देखो 1983 में आया था। उसके बाद से लेके अभी तक देखो माइग्रेशन में काफ़ी सारा बदलाव आ गया है, लेकिन नया कानून नहीं बना है माइग्रेशन से संबंधित। 2019 में कोशिश हुई थी इस एक्ट में बदलाव लाने की, लेकिन पार्लियामेंट का अप्रूवल नहीं मिला। उसके बाद 2021 में एक बिल आया, एमिग्रेशन बिल 2021, लेकिन पास नहीं हुआ उसका। उसके बाद तो कभी कोशिश भी नहीं हुई कि एमिग्रेशन से संबंधित कोई बिल पास किया जा सके या फिर 83 का जो एक्ट है उसमें बदलाव किया जा सके। अभी देखो एग्जिस्टिंग जो Emigration Act है ना, इसमें देखो एसओपीज की कमी है। स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर नहीं बताए गए हैं कि कैसे जो भारतीय माइग्रेंट वर्कर्स हैं फॉरेन में, उनकी मदद कैसे की जा सकती है। जैसे देखो कोविड नाइन्टीन की महामारी आई, उस समय एकदम से ना भारतीय माइग्रेंट वर्कर्स को वापस देश लौटना पड़ा। अब देखो जैसे कोई माइग्रेंट वर्कर है महेश, वो कुवैत में काम कर रहा था, महामारी आई, उसे एकदम से भारत लौटना पड़ा। बट महेश का जो एम्प्लॉयर था ना कुवैत में, उसने महेश के बकाया पैसे देने से इनकार कर दिया, या फिर महेश का जो प्रोविडेंट फंड प्रोविडेंट फंड जैसा पैसा था ना, जो महेश ने सेविंग रखी थी अपनी एम्प्लॉयर के पास में, वो सब एम्प्लॉयर ने देने से मना कर दिया। अब देखो कायदे से इंडिया को ना ये इशू अरब कंट्रीज के साथ में जोर शोर से उठाना चाहिए था कि भैया जो इंडियन माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनके पैसे एम्प्लॉयर के पास में अटके हुए हैं, आप वो लौटाओ। लेकिन भारत सरकार ने ना ये इशू जोर शोर से नहीं उठाया। जबकि देखो एक छोटा सा देश फिलीपींस, बल्कि फिलीपींस ने बहुत ये इशू जोर शोर से उठाया कि भैया हमारे माइग्रेंट वर्कर्स के पैसे सेविंग आपके पास में आप क्यों नहीं दे रहे हो। तो लेकिन अगर एसओपी होती, इंडियन Emigration Act 1983 में प्रॉपर प्रोसीजर बताया होता कि कब कब इंडिया माइग्रेंट वर्कर्स की आवाज उठाएगा, तो भारत सरकार इस इशू पे माइग्रेंट वर्कर्स का साथ देती, जो कि नहीं हुआ। इवन देखो यूक्रेन इशू पर भी, जब यूक्रेन में वार स्टार्ट हो गया ना, तो बहुत सारे इंडियन स्टूडेंट उन्होंने बंकर्स में शरण ली अपनी जान बचाने के लिए। अब देखो इंडिया ने उस समय एक्शन तो लिया, लेकिन काफी लेट से लिया। मतलब शुरुआती दिनों में तो भारत सरकार देखती रही, लेट एक्शन लिया। लेकिन अगर एसओपी होते तो तुरंत की तुरंत भारत सरकार अपने आप से इंडियन स्टूडेंट्स को वहां से निकालना स्टार्ट कर देती। तो इसलिए ना प्रॉपर एसओपीज की आवश्यकता है। अभी के Emigration Act में मैं आपको बताऊं क्या प्रोविजन है। 10 लाख का इंश्योरेंस कवरेज सरकार देती है माइग्रेंट वर्कर्स को, लेकिन सभी माइग्रेंट वर्कर्स को नहीं देती है। माइग्रेंट वर्कर्स को ना सरकार ने दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है। एक है एमिग्रेशन क्लियरेंस रिक्वायर्ड यानी ईसीआर, और दूसरी कैटेगरी है एमिग्रेशन क्लियरेंस नॉट रिक्वायर्ड यानी ई सी ईसीएनआर। क्या मतलब है इन दो कैटेगरीज का? इन दो कैटेगरीज का मतलब देखो ये है, जो जिन्होंने देखो 10वीं से कम शिक्षा प्राप्त की है ना, वो आते हैं ईसीआर कैटेगरी में। वो आते हैं ईसीआर कैटेगरी में जिन्होंने 10वीं से कम शिक्षा प्राप्त की है, उनको ना एमिग्रेशन क्लियरेंस करवानी होती है, उनको ई माइग्रेट सिस्टम के थ्रू जाना होता है, तभी उनको इंश्योरेंस स्कीम का लाभ मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। ऐसा देखो इसलिए क्योंकि सरकार को लगता है कि जिन्होंने देखो 10वीं से कम शिक्षा प्राप्त की है ना, उनका एक्सप्लोइटेशन हो सकता है, उन्हें नौकरी का झांसा देकर उन्हें लूटा जा सकता है। इसीलिए सरकार इनका बाकायदा ये क्लियरेंस वगैरह करवाती है, उनको जागरूक करती है और ई माइग्रेट सिस्टम पे उनको अपने आप को रजिस्टर करवाना होता है और फिर उनको 10 लाख का इंश्योरेंस कवरेज मिल जाता है। लेकिन देखो ये सिर्फ उन्हीं माइग्रेंट वर्कर्स को मिलता है जो 18 देशों में जाते हैं।
सभी देशों के लिए ये एप्लीकेबल नहीं है। अब देखो ये कुवैत वाला इशू हम डिस्कस करें, इसमें जिन भारतीयों की जान गई है ना, वो पढ़े लिखे थे, मतलब स्किल्ड थे, ऐसा नहीं है कि वो दसवीं से कम शिक्षा उन्होंने प्राप्त की। तो मतलब ये दस लाख का जो कंपनसेशन है उन वर्कर्स को नहीं मिलेगा जो इस हादसे में मारे गए हैं, क्योंकि सिर्फ ये ई सी आर कैटेगरी वालों के लिए है, और उसमें भी वो ई सी आर कैटेगरी वाले जिन्होंने ई माइग्रेट सिस्टम पे अपने आप को रजिस्टर करवाया है। तो इस प्रकार की देखो छोटी-छोटी और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं अभी के Emigration Act में, जिनमें बदलाव होना चाहिए। समय चेंज हो चुका है, आज के समय में इन दो कैटेगरीज की आवश्यकता नहीं है, ई सी आर, ई सी एन आर। तो जिस हिसाब से देखो इंडियन वर्कर्स की इंपॉर्टेंस है ना, रेमिटेंस मिलती है, इंडिया की सॉफ्ट पावर को स्प्रेड करते हैं, इंडियन वर्कर्स का नाम है, तो सरकार को ना इन वर्कर्स का ख्याल जरूर रखना चाहिए। जैसे कई बार ये इंडियन वर्कर काफ़ी साल काम करने के बाद भारत में वापस आते हैं ना, इन्हें यहाँ पे जॉब नहीं मिलती। जैसे कोविड नाइन्टीन की महामारी के दौरान बहुत सारे वर्कर्स भारत में आ गए थे, उनकी रिहेबिलिटेशन के लिए सरकार के पास में कोई प्लान नहीं था, कैसे इनको रिहेबिलिटेट किया जाए भारत में। तो इन सब इश्यूज को लेके सरकार को ये इमिग्रेशन वाला एक्ट में अमेंडमेंट लानी चाहिए, और दूसरे देशों के साथ में जब भी इंडिया कोऑपरेट करे वर्कर्स के इशू को जरूर ध्यान रखें। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया इमिग्रेशन इशू से संबंधित। लास्ट में देखो क्वेश्चंस देख लेते हैं जो आपको आज अटेम्प्ट करने हैं। ये क्वेश्चन देखो आपको आज अटेम्प्ट करना है Emigration Act से संबंधित। एक ही क्वेश्चन आज आपको अटेम्प्ट करना है। PW OnlyIAS dot com पे जाके आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। मिलते हैं कल फिर से एक नई एनर्जेटिक और इंपॉर्टेंट डिस्कशन के साथ। तब तक देखो आप अच्छे से पढ़िए, अपना बेस्ट दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Thank you, thank you very much for discussion.